तो bhai log, क्या आप लोग जानना चाहते हैं कि जो free fire गेम है वो क्या सच में बैन होगा अपने इंडिया के अंदर? ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इसको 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 इसके बिल्कुल भी मत करना, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको पूरा क्या नाम है पूरा मैटर समझा दूंगा जो free fire ban होने की जो सच्चाई है, झूठा है, जो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो बने रहना यार वीडियो के अंदर, क्योंकि अगर आप ये पूरी वीडियो देख लेंगे तो आपका जो कन्फ्यूजन है वो जहाँ तक उम्मीद है वो दूर होने के चांस बहुत हैं। तो गाइज बात कर लें जो free fire ban का जो सिस्टम, मतलब जो मैटर स्टार्ट हुआ वो हुआ अपने पीक डे, जब आया अपने free fire के अंदर जो ट्वेल्व फरवरी को था। जैसा कि आप लोगों को पता है उस दिन बहुत इवेंट आए थे और उस दिन पीक डे था। बाकी उस दिन से ही हमारे जो free fire के अंदर है बहुत सारे बग कह लीजिए, ग्लिच देखने को मिल रहे थे और पिंग का प्रॉब्लम, नेटवर्क कनेक्शन एरर का प्रॉब्लम देखने को मिल रहा था, जैसा कि आप लोगों को पता है। फिर जब बारह फरवरी के बाद जो तेरह फरवरी आई, उस दिन हमने सुना कि जो free fire है अपना जो प्ले स्टोर से और जो एप्पल वाला स्टोर होता है, मतलब iOS डिवाइस के स्टोर, उन दोनों में से रिमूव कर दिया गया है। जी हाँ गाइज, वो न्यूज़ अपन को तेरह फरवरी को दिखी। तो बहुत से यूट्यूबर ने वीडियो बना के उस पर डाली कि free fire ban हो गया है क्या, क्योंकि रिमूव कर दिया गया है। तो बहुत ने उसे ग्लिच भी साबित करा कि ये ग्लिच है, अपने आप सही हो जाएगा। लेकिन चौदह फरवरी के दिन, यानी कि कल चौदह फरवरी के दिन अपनी लिस्ट तैयार हुई और उसमें ये दिखाया गया जो free fire अपना है garena free fire, उसको और उसको और 53 अदर्स ऐप जो कि चाइनीज़ ऐप घोषित कर दिए गए हैं और उनको बैन करने का जो है ऑर्डर अनाउंस कर दिया है जो अपनी इंडियन गवर्नमेंट है। जी हाँ गाइज, मतलब जो अपना free fire है, garena free fire है, तो वैसे वो सिंगापुर बेस्ड कंपनी है। जी हाँ गाइज, सिंगापुर का वो गेम कह सकते हैं और free fire एक कंपनी है जिसको नहीं पता सिंगापुर की, जिनके ओनर हैं अपने फॉरेस्ट ली, जो लोग नहीं जानते उनको मैं बता रहा हूँ। तो बाकी जो इनका कहना है, जो इनके जो जो चाइनीज ऐप इन्हों मतलब garena free fire आप कहेंगे चाइनीज ऐप कैसे हो गया, मतलब उनके जो शेयर्स जाते हैं, कुछ शेयर्स जो हैं वो चाइना में डाटा इनका जा रहा है, मतलब फॉरवर्ड हो रहा है। तो इससे ही गवर्नमेंट जो अपनी इंडिया वाली है, इंडिया की गवर्नमेंट ने free fire को इसलिए बैन करने का जो अपनी लिस्ट रखी है उसमें free fire को अपना रखा है। और एक जो अपनी बात निकल के आ रही थी कि जो garena free fire के आगे एक illuminate जो वर्ड है उसका भी कुछ मतलब यहाँ पे जो है बहुत मेन रोल है, मतलब उसकी वजह से भी कुछ बंदे कह रहे थे कि अपना जो free fire है वो बैन हुआ है। बाकी बात कर लें अपने फ्री सो गाइस, जो अपनी गवर्नमेंट इंडिया है उन्होंने जो डायरेक्ट अनाउंस करा है, मतलब ऑर्डर करा है, जो free fire को लिस्ट में रखा है अपनी garena free fire illuminate को अपनी बैन वाली लिस्ट जो 54 ऐप से जो चाइनीज ऐप से घोषित करे हैं, जो कि आप लोगों को पता ही होगा, आप लोगों ने बहुत सी न्यूज़ देखी होगी। तो उसमें तो यही है कि जो उनके शेयर्स हैं वो चाइना को फॉरवर्ड हो रहे हैं, उनका डाटा चाइना को जा रहा है, चाइना कंट्री को, इसलिए जो अपनी गवर्नमेंट इंडिया है उन्होंने free fire को अपनी लिस्ट में रखा और उसे बैन करने का क्या नाम है अनाउंस कर दिया, ऑर्डर कर दिया है। बाकी गाइज लेकिन अभी तो चल रहा है free fire, आप सोच रहे होंगे ये तो चल रहा है बैन, तो इन्होंने कल का कर दिया है, मतलब इसे लिस्ट तो रेडी कर दिया। अभी नहीं होगा, किसी भी वक्त कुछ भी हो सकता है, चाहे क्या पता आज हो जाए या कुछ ही घंटों में आपका जो है गेम ना चले। बात कर लें आपकी free fire max की, मैं आपको बताऊं free fire max क्यों नहीं हटा, क्योंकि free fire max के आगे वो वर्ड भी नहीं है illuminate, और free fire max बिल्कुल मतलब हंड्रेड परसेंट जो है, जो गरेना है मतलब सिंगापुर, उसके ऊपर ही डाटा है, मतलब एक तरीके से वो इंडिया की कह सकते हैं, उसमें कोई ऐसा चाइनीज जो है थ्रेट नहीं पाया गया, इसलिए वो free fire max बिल्कुल सिक्योर है। लेकिन अगर मैं आपको कहूँ कि अगर garena free fire illuminate ban हो गया, free fire max क्या रहेगा, आप लोग मुझसे यही पूछेंगे, तो मैं आपको कहूँगा नहीं, क्योंकि free fire max जब garena free fire जब बैन हो जाएगा तो free fire max भी नहीं चलेगा, क्योंकि जो ऐप ऐप तो उन्होंने हटा दिया, free fire max रहेगा ऐप, लेकिन जो उसका सर्वर अपना इंडिया सर्वर जो है वो ही वो पूरा हटा देंगे। जी हाँ, वही क्या नाम है डिस्ट्रॉय कर सकते हैं वो वाला अपना इंडिया सर्वर। तो अगर अपने पास सर्वर ही नहीं होगा तो अपना free fire max भी नहीं चलेगा। जी हाँ गाइस, ये जो भी बात है बिल्कुल सही बात मैं आपको बता रहा हूँ। इसलिए अगर आप मान लीजिए जैसे अपना बैटल ग्राउंड जो पबजी वाला गेम है वो तो एक कितने एक साल बाद आया था, तो वो भी अपने अलग-अलग सर्वर पे खेलते थे, जो पबजी लवर थे, अपने पबजी खेलने वाले जो गेमर्स थे। बाकी बात कर लें अगर free fire जो मैक्स है अपना वो चलेगा, लेकिन इंडिया सर्वर दोबारा से ये क्रिएट करेंगे एक वर्जन से लाके, मतलब नया जो इंडिया सर्वर ये बनाएंगे टोटल, तब अपना जाके free fire बिल्कुल चलेगा। free fire मतलब मैक्स चलेगा पूरी तरीके से, क्योंकि free fire max बिल्कुल सिक्योर है, उसमें कोई चाइनीज़ ऐप का कुछ भी थ्रेट नहीं मिला गाइस। जी हाँ गाइस, बाकी इसमें कोई दिक्कत वाली अब बात नहीं है। अगर garena fire illuminate ban होता भी है, कभी भी हो सकता है, क्या पता आज हो जाए, घंटों में भी हो सकता है या कल हो जाए, कुछ भी कह नहीं सकते। फिलहाल अभी जो garena free fire है उनकी तरफ से कोई भी अभी ऑफिशियली इस पर नोटिस नहीं दिया गया है। जी हाँ गाइस, उन्होंने कुछ भी ना तो अपने जो अपने गेमर्स हैं, सर्वाइवर्स हैं, कुछ भी उन्हें नोटिस नहीं दिया। चाहे आप बात कर लें फेसबुक पेज की, उनकी official free fire India official की, या आप उनके इंस्टाग्राम पेज की बात कर लें, कुछ भी उन्होंने ऐसी न्यूज़ नहीं दी है फ़िलहाल। उन्हें अभी कुछ पता नहीं मतलब क्या वो कह रहे हैं, मतलब उन्होंने कुछ भी बात नहीं करी है free fire ban के बारे में। तो गाइज़ अभी तो कुछ पता नहीं क्या होगा, लेकिन जो लिस्ट रेडी हुई है वो तो ऑफिशियली गवर्नमेंट इंडिया से ही रेडी हुई है और वो अपने न्यूज़ चैनल पे भी आई है, अगर बहुत से लोगों ने देखी होगी न्यूज़ पे। तो गाइज़ अभी कुछ कह नहीं सकते, लेकिन free fire max फ़िलहाल है अपने जो गेम के अंदर। अगर इंडिया सर्वर उड़ा तो free fire max भी नहीं बचेगा, इसलिए ये जो इंडिया सर्वर है वो ही नया बनाएंगे जो अपने free fire वाले हैं, उसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि गेम बनाने में बहुत टाइम लगता है। जो सर्वर है वो जल्द ही रेडी हो जाता है अपनी टेक्निकल टीम की तरफ से जो free fire की है। बाकी देखते हैं इसमें क्या होता है। ऐसी न्यूज़ जानने के लिए हमारे चैनल को यार सब्सक्राइब कर देना।